मायरा फैशन, स्वामी कॉंप्लेक्स, अन्वेगा मौल, अजमेर निलास, युनिसेक सलोन, अन अकाडमे, अपोजेट बदर विद्याले, विशाली नगर, अजमेर जहिंद, मैं ललित खतरी और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV इंडिया और आज बात भारतिय नौसेना में उठाए गए सक्त कदम की भारतिय नौसेना ने ऑनलाइन जासूसी से बचने के लिए सुरक्षा के लिहाज से करमचारियों को सोशल मीडिया का इस्तिमाल बंद करने के आदेश दिये हैं भारत सरकार ने सभी सोशल मीडिया साइट्स जैसे फेस्बुक, वाटसैप, इंस्ट्रागराम आदी को नौसेन ने करमचारियों के लिए बैन कर दिया है नौसेना से प्राप जानकारी के मताबिक पिछले दिनों साथ करमचारियों को सोशल मीडिया के जरिये समवेदंसील जानकारी दुश्मन देश को लीग करते पकड़ा गया था इसके चलते अब भारत सरकार ने सकती बरतते हुए ये कड़े कदम उठाएं है अफसरों ने नेवी बैस, डॉक्यार्ड और युद्ध पोतों पर स्मार्टफोन के इस्तमाल को भी बैन कर दिया है नए आदेश के मताबिक अब नौसेनिक मेसेंजिंग एप के साथ नेटवर्किंग और ब्लॉगिंग एप, कंटेट शेरिंग, होस्टिंग और e-commerce वेफसाइड भी नहीं खोल पाएंगे कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इस बैन का मकसद आने वाले समय में नौसेनिकों को सोशल मीडिया पर हनी ट्रैप जैसी खत्रों से बचाना भी है, ताकि वो हनी ट्रैप में फसकर दुश्मन को, उनकी खूफिय अजेंसियों को सवेदर्शी शूचनाय लीग ना कर दे गौर तलब है कि आन्दप्रदेश पुलिस ने 20 जिसंबर को पाकिस्तानी संबर्ग वाला एक जासूसी रैकेट का परदाफाश करने का दावा किया है भारतिय नौसेना के साथ कर्मियों को इस सिलसले में गिरफ्तार भी किया गया था इसके अलावा एक हवाला ओपरेटर को भी हिरासत में लिया गया था मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक सभी आरूपी 2017 में नौसेना में शामिल हुए थे जिसने उनसे नौसेना की गोपनिय सूचना लेनी शुरू कर दी और अब ऐसे हनी ट्रैप से बचने के लिए नौसेना में ये सक्थ नियम लागू किये जा रहे हैं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो MTTV इंडिया के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो योट्यूब पर देख रहे हैं तो उहां सब्सक्राइब करें वीडियो जन्रलिस्ट राजीर पवार के साथ मैं ललित खत्री, MTTV इंडिया झाल राजीर ये वीडियो नन्रल देख रहे हैं आपकर वीडियो ये वीडियो झाल झाल